बिग बॉस को शुरू हुए एक महीने से ज्यादा हो चुका है, तीस दिन से ऊपर जा चुके हैं, लेकिन still there is no interesting point. और अगर देखा जाए तो कल के Weekend Ka Vaar में थोड़ा सा इंटरेस्ट बना, क्योंकि सलमान खान ने सबका वो नकाब उतारना शुरू कर दिया, भले से वो विकी भैया की हो, मुनव्वर फारूकी की हो, मनारा चोपड़ा का हो, खानजादी का हो या फिर अंकिता लोखंडे का भी हो। तो इस वजह से थोड़ा सा मन किया कि हाँ यार यहाँ पे कुछ नया हुआ है, बात कर लेते हैं। देखो बिग बॉस के इस सीजन से जो मुझे शिकायत है वो ये है कि भाई अभी तक एक भी कैप्टनसी टास्क नहीं आया है। टास्क तो दूर की बात है, और जो टास्क आए हैं उसके अंदर में बिग बॉस ने खुद से घुस करके बोला कि देख भाई मेरे को कराने का मूड नहीं है, तुम लोग कट लो भाई। बिल्कुल कुछ इस तरह से बिहेव करने लगे हैं। इस साल के बिग बॉस से एक और शिकायत है कि बिग बॉस जब तक खुद नहीं खेल रहे थे तब तक बहुत अच्छा था। बिग बॉस का जो तमीज का दायरा था वो तमीज का दायरा क्रॉस करके जब बिग बॉस सामने आ गए हैं तो being a player Bigg Boss तो बिल्कुल नहीं अच्छे लग रहे। Bigg Boss means he is the king, उनका फैसला आखिरी फैसला होता है, उनकी बोल जो होती है वो काफी कड़क होती है। लेकिन यहाँ पे बिग बॉस पब्लिक के नजर से और पब्लिक के भाषा में बात कर रहे हैं, जिसकी वजह से मुझे तो बिल्कुल भी नहीं जम रहा है। सीजन जब स्टार्ट हुआ तो भाई दिमाग में एक चीज था कि मुनव्वर फारूकी कुछ दमदार खेलेंगे, लेकिन उनके फैन जो है वो जाके ट्विटर में बार बार लिख रहे हैं Munawar the king of Bigg Boss house, ऐसा करके बार बार ट्रेंड चला रहे हैं। दैट्स अ गुड थिंग कि हाँ उनके सपोर्टर भर भर के पड़े हुए हैं, लेकिन मुनव्वर भाई ने अभी तक खेलना शुरू नहीं किया है। ज्यादा से ज्यादा थोड़ा रोस्ट कर देते हैं या फिर बहुत अच्छा सा ज्ञान देकर चले जाते हैं। वही चीज को जो है कल के दिन में सलमान खान ने निकाला कि भाई इन लोगों के लिए तुम रिश्ता बचा करके चल रहे हो, इन लोगों का साथ देना चाह रहे हो जो कि भाई खुद सारा चीज जो है सिर्फ और सिर्फ गेम के लिए कर रहे हैं। तो हो सकता है कि मुनव्वर भाई इस हफ्ते के बाद से खुल करके खेले। यहीं पे खानजादी का मुझे एक चीज नहीं समझ में आया कि खानजादी ने ये जो हरकत किया कल के दिन में, उसके पीछे में उसका स्ट्रेटजी क्या था मुझे नहीं समझ में आया। लेकिन बाद में गौर करने के बाद ये समझ आता है कि Weekend Ka Vaar में सलमान खान ने जो उसके पर्दे उतारे हैं भाई, उसके जो नकाब उतारे हैं वो उसको बिल्कुल भी नहीं जमा, और वो अपनी बातों को सिद्ध करने के लिए कि वो सच ही बोल रही थी उसने ड्रामा को थोड़ा फैला डाला। मनारा चोपड़ा की अगर बात की जाए तो मैं तो शुरू हफ्ते से कह रहा था कि भाई ये बंदी बहुत ज्यादा ओवर एक्टिंग कर रही है और इसके अंदर में जो भी चीजें आ रही है कहीं से भी नॉर्मल तो नहीं लग रहा है, और अगर ये इसकी नॉर्मल लाइफ है तो भाई भगवान भला करे इसका कि भाई हर जगह पे एक सेंटेंस के अंदर में बारह एक्सप्रेशन दे जाती है भाई, और ऐसे लोगों को मूवी नहीं मिल रही है भाई राज की बात है, इस राज का कोई पता करो। तो फाइनली मनारा चोपड़ा को सलमान खान ने बता दिया कि तुम्हारे अंदर में रिस्पेक्ट नाम की कोई चीज नहीं है और तुम हर जगह पे जो है सार्काज्म दिखाती रहती हो, सार्काज्म से बात करती हो, जो कि भाई तुम्हें कंट्रोल करना चाहिए। एक चीज से तो भाई मैं भी नाराज हो गया ना, मैं यूके जीरो सेवन का कोई फैन हूँ ना ही उसके चैनल में एक भी वीडियो मैंने पूरा देखा, बस न्यूज बॉय के वीडियोस के अंदर में जो छोटे मोटे सेक्शंस आते थे उसी के वजह से जानता था। बस ये भाई साहब जब से घर के अंदर आए हैं मुझे एक चीज तो समझ में आ गया है कि इनके अंदर में पूरा यूट्यूबर वाला क्वालिटी है, फुल नखरे, फुल मतलब वो दिखावा उखावा चालू है। क्योंकि यहाँ पे मैंने एक चीज नोटिस किया, जब मनारा रो रही थी दौड़ करके पहुंचे वहां पे जाके अपना फुटेज लिए, यहाँ पे खानजादी रोई, यहाँ पे भी दौड़ करके गए उसका फुटेज ले रहे हैं। मतलब भाई साहब उस उस जगह पे जाकर के ट्राई मारते हैं जहां पे से उनको फुटेज मिल सकता है। दूसरी बात, भाई साहब ने जो है अपने तरफ से जो स्टेटमेंट दिया उस स्टेटमेंट का वो खुद मतलब निकाल करके नहीं बता सकते। जब वो बाहर आएंगे अपना वीडियो बनाएंगे तो हो सकता है कि एक लंबा सा वीडियो बना के कट what करके एक अच्छा सा स्टेटमेंट सामने रख पाए, क्योंकि मुझे नहीं लगता ये लाइव कुछ बोलने लायक है। उस चीज के ऊपर मैं सलमान खान ने जो चीज कहा उस चीज से तो भाई मैं भी ऑफेंड हो गया। अगर सलमान खान का कहना यह है कि तुम अपने ऑडियंस की खाते हो तो भाई साहब आप भी अपने ऑडियंस की ही खाते हैं। ये तो भाई साहब ने कुछ भी गलत नहीं बोला कि उनके वजह से मेरा घर चलता है। सलमान खान का खुद घर चलता रहा है इतने सालों तक, और आज अगर उनकी ऑडियंस उसका साथ छोड़ दे, मूवी देखना बंद कर दे, तो फिर तो ये डायलॉग पक्का बोलना पड़ेगा कि सर आपकी वजह से मेरा घर चलता है। और अगर सलमान खान आज के दिन में ये कह देते कि तुम्हारे वजह से मेरा घर नहीं चलता है, ये तो वही बात हो गई, तुम्हारे पैसा लेकर के इतने बड़े बने और उसके बाद से कहती है तेरे वजह से मैं नहीं बना, मैं अपनी मेहनत की वजह से बना। तो हाँ, मैं इस जगह पे ऑब्जेक्शन दे रहा हूँ और मैं तो ऑफेंड हो गया और मेरे जैसे ना जाने कितने सारे लोग होंगे। सलमान खान का ये स्टेटमेंट बहुत गलत था। अब इस हफ्ते के बाद पता नहीं क्या होगा और कब वो टाइम आएगा जब हम किसी को कैप्टन बनते हुए देखेंगे। यहाँ पे तो बिग बॉस खुद ही कैप्टन बन करके घर को लेफ्ट राइट सेंटर घुमा रहे हैं। आपकी क्या राय है इस सीजन के अब तक के बारे में भाई कमेंट करके जरूर बताना, और आपको कौन सी बात से आप ज्यादा एग्री कर रहे हो और कौन से बात से डिसएग्री कर रहे हो वो भी लिखकर जरूर बताना। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए तहे दिल से धन्यवाद। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहो, मस्त रहो, जबरदस्त रहो। चैनल को सब्सक्राइब करके।